अगर आपको Paneer खाना बहुत पसंद है तो आप इस पनीर रोल की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। सिंपल रेसिपी है, बनाना बहुत आसान है। ऊपर से लच्छेदार पराठा और अंदर से जूसी Paneer, तो दोनों का कॉम्बिनेशन इस रोल के टेस्ट को बहुत ही अमेजिंग बनाता है।
तो चलिए आज के मज़ेदार पनीर रोल की रेसिपी को शुरू करते हैं।
पनीर रोल बनाने के लिए सबसे पहले हम डो बनाएंगे। तो उसके लिए एक कप आटा ले लेंगे और इसके साथ एक कप मैदा, आधी छोटी चम्मच हम इसमें नमक डाल देंगे और इन तीनों को पहले मिला देंगे। अगर आपको मैदा नहीं इस्तेमाल करना है तो आप इसमें सिर्फ आटा इस्तेमाल करें। इसके बाद हम इसमें एक चम्मच तेल डाल देंगे और तेल डालने के बाद अच्छे से मिला दें सबको। जैसे ही नमक तेल सब अच्छे से मिक्स हो जाएगा, हम इसमें पानी डालेंगे और पानी डाल के इसका एक डो बना लेंगे। जैसे रोटी या चपाती का डो बनाते हैं वैसे इसका डो बना लेना है। तो यहाँ पे मैंने इसे गूंद लिया है, ये देखिए। तो आप चाहिए तो पराठा तुरंत बना लें या फिर डो को ऐसे पाँच से दस मिनट के लिए रख दें, उसके बाद पराठा बनाएं तो पराठे ज़्यादा अच्छे बनते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसे पाँच मिनट रखा था और इसके बाद हम इसे वापस एक बार गूंद लेंगे और गूंदने के बाद ना इसकी एक लोई बना लेंगे। तो जितने पराठे आपको रोल करने हैं उस हिसाब से आप लोई बना लें। तो लोई बहुत ज़्यादा छोटी नहीं बनाएं क्योंकि हमें लच्छा पराठा बनाना है, तो इतना बड़ा लोई रखें। और इसके बाद क्या करेंगे कि चकले पे थोड़ा सा ऐसे सूखा आटा डाल के और इसके बाद हम इसे रोल कर लेंगे। किसी भी शेप में रोल करें क्योंकि हमें इसे दूसरी डिज़ाइन देनी है। तो यहाँ पे मैंने इसे रोल कर लिया है। अब हम इसके ऊपर तेल लगा देंगे। तो चारों तरफ अच्छे से तेल लगा के थोड़ा सा सूखा आटा या मैदा स्प्रिंकल कर दें। इसके बाद एक कोने को ऐसे पकड़ के और ऐसे आगे से पीछे की तरफ फोल्ड करेंगे, मतलब एक बार ऐसे सामने ले जाए और उसी लेयर को पीछे चिपका दें। जैसे पेपर फैन बनाते थे ना, वैसे ही हमें इसे ऐसे फोल्ड कर लेना है। ये देखिए। तो लच्छा पराठा बनाना बहुत ही आसान है। बस आप नॉर्मल रोटी या चपाती को ऐसे ऑयल और मैदा लगा के ऐसे स्प्रिंकल करके और ऐसे फोल्ड कर ले और उसके बाद दोनों एंड को पकड़ के और ऐसे सेंटर में प्रेस कर दें। इसके बाद हथेलियों से ऐसे प्रेस करके इसे शेप दे दें ताकि ये खुले नहीं। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा या मैदा लगा के रोल कर लेंगे। तो ये हमारा लच्छा पराठा जो है वो बन के तैयार है। सेम तरीके से हम सारे पराठे को रोल कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो पराठा रोल कर लिया है। अब हम क्या करेंगे कि सबसे पहले Stuffing बनाएंगे, उसके बाद पराठे को सेकेंगे। तो Stuffing बनाने के लिए एक पैन में दो चम्मच तेल गरम करें और इसके बाद हम इसमें थोड़ी सी सब्जियां डालेंगे। तो सब्जियों में मैंने यहाँ पे प्याज लिया है, दो कलर के शिमला मिर्च लिए हैं। अगर लाल शिमला मिर्च नहीं है तो आप सिर्फ हरा वाला इस्तेमाल करें। लहसुन और हरी मिर्च लिया है मैंने। तो जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा पहले लहसुन और हरी मिर्च डाल दें और इसे थोड़ा सा पका लें। जैसे ही लहसुन थोड़ा सा पक जाएगा हम इसमें डाल देंगे प्याज। प्याज को हमें 10 सेकंड के लिए भून लेना है और उसके बाद हम इसमें ये शिमला मिर्च डाल देंगे।
तो यहाँ पे तीनों को मिला के ऐसे हल्का सा पका लें और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच Chilli flakes. अगर आपके पास Chilli flakes नहीं है तो लाल मिर्च का पाउडर डालें। दो बड़ा चम्मच Schezwan Chutney, एक छोटा चम्मच Tomato Ketchup और इसके साथ स्वाद के अनुसार नमक। तो यहाँ पे आधे छोटे चम्मच नमक डाल देती हूँ मैं और इन सबको मिला दें। अगर आपके पास Schezwan Chutney नहीं है तो रेड चिली सॉस और Tomato Ketchup को मिला के ऐड कर सकते हैं और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ टमाटर डाल दें। तो यहाँ पे हमने सबको मिला दिया है। अब हम इसमें डेढ़ सौ ग्राम Paneer डाल देंगे। तो जैसे हमने शिमला मिर्च को काटा था ना, Paneer को भी मैंने उसी शेप में काटा है। आप चाहिए तो छोटे क्यूब्स भी बना सकते हैं। तो Paneer डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और एक मिनट के लिए धीमी आंच पे पका लेंगे ताकि Paneer जो है वो Schezwan Chutney या सॉस हमने जो डाला है उसको एब्जॉर्ब करे और थोड़ा जूसी हो जाए। तो ये हमारा Stuffing जो है वो बनके तैयार हो गया है। तब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा हो जाने देंगे। तो जब तक ये ठंडा हो रहा है ना तब तक हम पराठे सेक लेते हैं। तो पराठा हमने पहले से रोल करके रखा था, गरम तवे पे डाल दें और उसके बाद नॉर्मल ऐसे तेल लगा के दोनों साइड से पका लें। पराठे को सेकते वक्त गैस का फ्लेम मीडियम हाई रखें, धीमा आंच नहीं रखें, नहीं तो पराठे जो है वो कड़े हो जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने दोनों साइड ऑयल लगा दिया है और इसके बाद हल्का सा प्रेस करके आप इसे जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाए तब तक आप इसे सेक लें। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए जैसे ही पराठा अच्छे से पक जाएगा ना इसकी लेयर जो है वो निकलने लगेगी। तो यहाँ पे मैंने एक पराठा सेक लिया है, सेम तरीके से दूसरे पराठे को भी सेक लेंगे। तो पहले हमने Stuffing बना के रखी है जिसे ठंडा होने के लिए रखा है और ये पराठा भी हमने बना लिया। तब हम चलते हैं फाइनल प्रोसेस में, जहाँ पे हम इसकी Stuffing करेंगे, मतलब रोल बनाएंगे। तो रोल बनाने के लिए दोनों पराठे के ऊपर हम क्या करेंगे कि थोड़ा सा केचप और Mayonnaise रख देंगे। अगर आपके पास Mayonnaise नहीं है तो आप सिर्फ यहाँ पे केचप को स्प्रेड कर सकते हैं। इसके बाद ये जो Stuffing बनाई हमने वो ऐसे सेंटर में रख देंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा सैलेड रख दें। तो सैलेड में ना जो आपको पसंद है वो आप इसके ऊपर रख सकते हैं। मैं यहाँ पे प्याज, गाजर, शिमला मिर्च और ये खीरा कटा हुआ रखा है मैंने। सबको ऐसे इसके ऊपर हल्का सा सजा दें और इसके ऊपर लास्ट में थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर और नमक डाल देंगे। नींबू डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि Schezwan Chutney में उसका फ्लेवर अच्छा नहीं लगता है। और ये हमारी रोल जो है वो बन गई है। तो हम इसे ऐसे बंद करके और टूथपिक से या फिर बटर पेपर से ऐसे फोल्ड कर दें जैसे दुकान में मिलता है। तो है ना बनाना आसान। ये देखिए बहुत ही मज़ेदार टेस्ट आता है। मतलब Paneer की जो Stuffing हमने बनाई है ना और लच्छा पराठा के साथ जो पराठे का क्रंच आएगा उसके साथ खाने में इसका कोई जवाब नहीं है। तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें, ये आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगा। आप इसे चाहिए तो ऐसे सर्व करें या फिर थोड़ा सा केचप और सैलेड के साथ रख के सर्व कर सकते हैं। इससे ये दिखने में अच्छा लगेगा और खाने में तो इसका कोई जवाब ही नहीं है। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की ये सुपर टेस्टी paneer roll की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर आज की रेसिपी आपको ट्राई करने के बाद पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।